नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारी YouTube चैनल महा इंद्र जाल में दोस्तों आज हम कुबेर साधना के बारे में बात करेंगे दोस्तों दिपावली का पर्व काने वाला है कुछी दिनों बाद दिपावली है और दोस्तो दिपावली पर एक विशेश सही योग होता है क्योंकि दोस्तो जो दिपावली की रात होती है ये अमावस की रात होती है और दिपावली की रात को अनेक परकार के टोने टोटके किये जाते हैं अनेक परकार के उपाय किये जाते हैं अनेक पर करके साधनाई की जाती है तो दोस्तो दिपावली की रात को कुबेर साधना का करने का भी प्रावदान है तो यदि आप इस दिपावली की रात को कुबेर साधना आप कर लेते हैं कुबेर जी को परसन न कर लेते हैं कोई बुज़ुर्ग हो, कोई जवान हो, कोई भी इस साधना को कर सकता है दोस्तो जो कुबेर जी है इन्हें देवताओं को कोशा अध्यक्ष यानि खजान ची कहा चाता है तो यदि आप चाहते हैं कि माता लक्षमी की क्रीपे आपके उपर हो तो आपको देवताओं कोशा अध्यक्ष कुबेर जी को भी परसंद करना अवश्यक होता है दोस्तो कुबेर जी की साधना करने के लिए कुछ चीजों की आपका अवश्यक्ता होगी जो आप पहले से ही आप अरेंज कर लें अभी दिपावले में कापी समय है लगबक 10-15 दिन का समय है तो आप कुछ चीजों कर लें दोस्तो सबसे जो इंपोर्टन चीज है जो आपको लेकर आनी है वो है श्री कुबेर यंत्र ये आप जो पूजा शोप होती है वहाँ से आपको मिल जाएगा आप इसको ओनलाइन ओडर करके भी मंगा सकते है लेकिन ये दिया आप चाहते हैं कि आप बजार में जहांपे आप रहते हैं जिस सिटी में रहते हैं वहाँ आपको नहीं मिल पा रहा है ये आप ओनलाइन नहीं मंगाना चाहते है तो आप ये काम कर सकते हैं की यंत्र का मेन उद्धेtor जो यह होता है कि जो यंत्र पर आकर्ति बनी हुई है जो चिन्द बने हुए है वो इस पष्ट दिखाई दिने चाहिए कोशिश यह करें कि आपको कुबेर यंत्र मिल जाए और यदि कुबेर यंत्र आपको तामर पत्र पर खुदावा मिल जाए तो वह सर्वसेश्ट होता है लेकिन यदि साध़हण कुबेर यंत्र भी आपको मिल जाए तो भी चलisenbe दोस्तों कुबेर यंत्र लेने के बाद आप एक चोकी लें, चोकी के उपर आपको सफेद कपड़ा बिछाना है, सफेद कपड़ा बिछाने के बाद चोकी पर आपको कुबेर यंत्र इस्थापित करें, और कुबेर यंत्र इस्थापित करने के बाद कुबेर यंत्र के सामने आपको चोकी के उपर आपको जो आप यंत्र देख रहे हैं आपको इस यंत्र को भी बनाना है इस यंत्र को सर्वतो भद्र चक्र कहा जाता है जब आप इस यंत्र को बना देंगे कुबेर यंत्र के सामने उसके पश्चाथ इस यंतर के 4 तरफ जो यंतर आप अभी चीतर में देख रहे हैं इस यंतर के 4 तरफ आपको 11 दीपक जलाने हैं और जो दीपक हैं वो मिट्तिके होने चाहिए और उनमें आपको सरसो का तेल आपको बढ़ना है 5 दीपक इस यंतर के एक साइड में यानि उत्तर दिशे वाली साइड में और जो पांच दिपक हैं वो दक्षिन दिशे वाली साइड में आप रख दें और जो एक दिपक है वो यंतर के आगे जहां पर पूर्व दिशा लिखा हुआ है उसके आगे यंतर के आगे रख दें यानि जो कुबेर यंतर था उसके लाल रंग की होती है, चनी की दाल, चावल, उडद की दाल, जिसे महा बोलता है, महा की दाल बोल लेता है, और जो साबुत मसरी होती है, जो लाल रंग की दाल होती है, साबुत मसरी, यह पांच परकार के अनाज हैं, यह आपको लेने हैं, इसके पश्चात, जो विदी आपको बताई जा रही है उस वीदियो को आप ध्यान पूर्वक सुने हैं सबसे पहले आप क्या करें जैसे आप चितर देख रहे हैं आपको ये चितर बनाना है चितर किस तरी किसे बनाएंगे वो आप ध्यान दे सुन ले आप एक फुट बाई एक फुट का आप एक गत्ता ले ले आपकी घर में कोई गत्ते का डबबा पड़ा होगा पहले से ही तो आप उसको काट ले और उसका चकोड टुकड़ा एक फुट बाई एक फुट का आप उसमें से काट कर निकाल ले और उस टुकुड़े के ओपर आप सफेद रंग का जो कागज होता है वाइट पेपर वो आप चिपका दे है और उस पेपर को जब वो सुख जाया चित्री के से उसके पस्चाग जो चित्र आप अभी देख रहे हैं बिल्कुल आपको ऐसा ही चित्र बनाना है इस चित्र में ऊपर की तरफ उरव नीचे की तरफ पस्चिम बाई और उत्तर दाई और दक्षिन इस तरी के से आपको लिखना है बीच में जिस तरी के से आप ये त्री बुच की आकड़ित देख रहे हैं दो त्री बुच, एक दुस्छरे को काट रहे हैं ये आपको बनाने हैं बीच में आपको स्वास्तिक का चिन बनाना है और स्वास्तिक के चिन के ऊपर की तरफ ओम और नीचे की तरफ श्री लिखना है इस चकर के चारों और जो गोले देख रहे हैं या आपको गोले नहीं बनाने हैं यहां पर आपको वाज़ता में धेरिया रखनी है अनाज की जो पांच परकार के अनाज हमने अभी आपको बताया है उन अनाज की धेरिया आपको यहां पर रखनी है कैसे रखनी है पूरो के नीचे आप एक अनाज की धेरि रखते हैं कोई सब यह अनाज चावल, खाली दाल, लाल दाल, चने के दाल, कोई सी भी दाल, किसी भी दाल की, किसी भी अनाज की डेरी, आप इन चारो गोलों में, जो चारो गोलों बने हुए हैं, इन गोलों के उपर आप रखते हैं, एक गोले के उपर आप उड़त की दाल रखते हैं, दूसरे जो गोला बना हुआ है, वहाँ पर आप चावल रख दें, तीसरा जो गोला बना हुआ है वहाँ पर चने की डाल रख दें, और जो चोथा गोला बना हुआ है वहाँ पर मुंग की डाल रख दें, और जो बीच में जो स्वास्तिक का चिन बना हुआ है, यहाँ पर वाकिये जो आनाज बज्जय पांच हुआ, वो अनाज यहां पर आपको रख देना है दोस्तो एक बात का आपको ध्यान रखना है विशेज ध्यान रखना है जो अनाज आप परियुक्त करेंगे जो भी दाले आप परियुक्त करेंगे ये आपको बहुत थोड़ा थोड़ा लेना है 50-50 ग्राम आपको लेना है, ज्यादा नहीं लेना है और प्रियोग करने से पहले आप दिन के समय आप इसमें से जो तूटे फुटे जो दाने हैं अनाज के वो निकाल कर आप फैक दें क्योंकि किसी भी पुजा में, पुजा कोई सी भी करें, कोई सी भी साधना करें, उसमें खंडित अनाज का प्रियुक नहीं किया जाता है तो जो अनाज के दाने हो, चावल के दाने हो, चाये दाल के दाने हो, वह एखंडित होने चाहिए, साबूत होने चाहिए तो जो खंडित अनाज है उसे आप निकाल दें और जो ए खंडित अनाज है उसको ही आपको जो यंत्र आपके सामने यहाँ पर आपको रखना है इसके पश्चात आप जहां उत्तर लिखा हुआ है आप उपर की तरफ देखिए जहां उत्तर लिखा हुआ है एक साब बना हुआ है यहाँ पर आपको जो काली उडद हमने आपको बताई थी काली उडद से आपको यहाँ पर साब के आकरती बनानी है इस तरीके से जैसा आप चितने में देख सकते हैं यह आपको सापके आकरती बनानी है और चारो तरफ जहाँ पर मेखला रिखाई लिखी हुई है मेखला रिखाई आप देख लीजिए पूरव दिशा के पास डख्षिन दिशा के नीचे की तरफ अस्चिम दिशा के पास और उत्तर दिशा के नीचे की तरफ यह तीन-तीन रिखाई खीच हुई है यहाँ पर आपको चार रंगों से यानि जो अनाज थे अलग-लग रंगों के अनाज है इन रंगों से आपको रिखाई खीचनी है दोस्तो विधी को बड़े ध्यान से सुनना कुछ भी आप मिस ना करना कुछ भी मिस कर दोगे गलती कर दोगे तो जो साधना है वो फलिभूत नहीं होगी फिर आप हमें कहेंगे कि गुरुजी साधना फलिभूत नहीं होती है सफेद, लाल, काली और हरी इन रंगों से आपको ये चारों मेखला रिखाय बनानी है यानि जहाँ पर पूरुब लिखा हुआ है यहाँ पर आप चावल से तीन रिखाय बना दे चावल सफेद रंग की होते हैं तो सफेद रंग की रिखाय हो जाएंगी जहाँ पर दक्षन लिखा हुआ है, इसके नीचे जो मेखला रिखाए हैं, यहाँ पर आप जो लाल रंग की जो दाल हमने आपको बताई थी, थाबुत मसरी की, आप उससे रिखाए बना दीजिए, इसी परकार जो हरी और काली रंग की दाल है, उससे आप रिखाए बना हैं, दोस्तों इतनी करिया करने के पश्चात आपको कुबेरियंतर को परणाम करना है, और कुबेरियंतर को आपको दूद से इसनान कराना है, इसके लिए आप जो कच्चा दूद होता है, गाए का, वो आप थोड़ा से कर्टोरिय में अपने पास रखें, और हाथ में लेक को आप ग्यारा भार पड़ेंगे, मंत्र इस प्रकार है, अस्य कुबेर मंत्रस्य, विशरवारिशी, वरती चंद, शिव मित्र धनेश्वर देवता, दरिद्रय विनाशने, पूर्ण सम्रद्धी, सिद्ध्यरते, जपे विनियोगा है, दोस्तों विनियोग का मतलब होता है कि जो भी आप साधना करने जा रहे हैं, आप उस साधना को आप आवान कर रहा हैं, उस साधना का, ताकि जो वातवरण है, वातवरण में ब्रह्मान में जो गूप चक्तिया हैं, वो आपकी साहता करेंगी उस मंत्र को या उस यंत्र को सिद्ध करने में, दोस्तों इस मंत्र को आप जैसा लिखावा है वैसे ही आप इस मंतर को जाप करें बिल्कुल भी गलती ना करें अन्य था ये जो जो भी आप साधना कर रहे हैं ये फलिभूत नहीं होगी विनियो करने के पस्चाथ आपको मंतर का दियान करना है दियान किस तरी किसे करना है आप सबसे पहले आँखे बंद करके आप बैठ जाएं और कुबीर जी का आप मन में चिन्तन करें उनका दियान लगाएं उनका दियान करने के पस्चाथ आपको जो मंतर बताया जा रहा है इस मंतर का आपको ग्यारा बार जाप करना है मन ही मन में मनुज बाहू विमान वर इस्थितम गरुड रतन भिमनिधिनायकं शिव शंक मुकुटादी विभूशितम वर्गदे ददतम मन तुर दिलं मंतर दुबारा सुन ले मनुज बाहू विमान वर इस्थितम गरुड रतन भिमनिधिनायकं शिव शंक मुकुटादी विभूशितम वर्कदे ददतम मनतुर दिलम दोस्तो इस मंतर को जैसा लिखा हुआ है वैसे ही आप नोट कर लें हो सके तो इसको याद कर लें और इस मंतर का आप 11 बार जाप करें ये आपका ध्यान हो जाएगा है दियान करने के प्रिश्चात अब आप आगे की साथ ना करें दोस्तो विनियोग और दियान के प्रिश्चात अब जो शिरी कुबेर यंत्र है हम इसको सिद्ध करेंगे अर्थात शिरी कुबेर यंत्र को पराण परतिश्चित करेंगे कोई भी यंत्र जब तक प्राण पर्तिष्टित ना हो तब तक वह कारिया नहीं करता है प्राण पर्तिष्टित करने कारत होता है किसे भी यंत्र को सिद्ध करना तो दोस्तो अब हम शिरी कुभेर यंत्र को सिद्ध करेंगे इनको प्राण पर्तिष्टित करेंगे प्रण प्रतिष्टित करने के लिए जो मंत्र आपको बताया जा रहा है आपको इस मंत्र को एक हजार अस्य बार आपको पढ़ना है ओम श्रीम ओम हरीम श्रीम हरीम क्लीम श्रीम क्लीम विद्देश्वरा नमान दोस्तों ये मंत्र है इस मंत्र का आपको 1080 बार यानि कि जो 10 मलाओं के समाना आपको इसका जाप करना है मंत्र आप दोबारा सुन ले ओम श्रीम ओम हरीम श्रीम हरीम कलीम श्रीम कलीम विद्धिशुरा नमा दोस्तों ये मंत्र कुबेर जी का प्रेम मंत्र है जब आप इस मंत्र को 1080 बार जाप करेंगे तो यह जो यंत्र है शिरी कुबेर यंत्र है यह सिद्ध हो जाएगा दोस्तो इसके प्रश्चात मंत्र को सिद्ध करने के प्रश्चात जब आप इस यंत्र को सिद्ध करने के प्रश्चात एक मंत्र आपको बता रहे हैं इस मंत्र का भी आपको 108 पर चाप करना है मंत्र इस परकार है ओम यक्षाए कुबेराए वैश्रवनाए धन धानियादी पताए धन समरद्धी में देहिए दाप्पे सौहाद सादक अपना नाम ले जहाँ पर ये लिखा हुआ है वहाँ पर आपको अपना नाम लेना है ये यंत्र जो ये मंत्र है जो आपको बताया जा रहा है ये मंत्र भी आपको 108 बार जाप करना है मंत्र दबारा सुन ले ओम यक्षाए कुबेराए सादक अपना नाम ले इस परकार जब आप 108 बार इस मंत्र को जाप कर लेंगे तो ये जो शिरी कुबेरी अंत्र है ये सित्ध हो जाएगा इसके पस्चाद दोस्तो शिरी कुबेरी अंत्र को आप पूजा इस्थल पर ही छोड़ दे दोस्तो ये सादना किस समय करने है जिस समय आप दिपावली की रात को लक्षमी पूजन कर लेते हैं तो लक्षमी पूजन करने के पस्चाद आप शिरी कुबेरी अंत्र की सादना करेंगे क्योंकि जो लक्षमी की सादना है उनका एक समय होता है जो मुरत होता है साधना का पूजा करने का उस मुरत में तो आप लक्षमीजी की पूजा ही करें जो भी पूजा करते हैं कुबेर यंत्र को भी आप उस पूजा में रख ले और जब आप पूजा कर लें तो पूजा करने के पश्चात इस साथना को आप करने है इस परकार जो श्री कुबेर यंत्र है वैं सिध्ध हो जायेगा इस यंत्र को सिध्ध करने के बाद आप को जैस्तल पर ही छोड़ दे और अगले दिन इस यंत्र को उठा कर आपका जो पूजा का कक्ष है वहां पर आपी से रखते हैं और प्रति दिन शाम के समय आपका जो मंत्र जो हमने आपको बताया था इस मंत्र को आप 108 बार यानि एक माला आप प्रति दिन सुरी कुबेर यंत्र को देखते हुए आप जरूर चते हैं कुबेर जी किरपया आपके पर होगी और यह आपके जिवन में धन दहन या व्यभव किरति को जो है वह अवश्य बिखेरेंगे इस परकार आपकी जो कुबेर साधना है वो संपन हो जाएगी तो दोस्तों ये अत्यन्त सरल साधना है इसमें कुछ समान है छोटा-छोटा बस आपको वो लेकर आना है वो रेंज करना है और अभी साधनों का वश्य करें जिससे कुबेर जी किर्फे आपके उपर हो और आप धनवान हो जाए और आपके आर्थिक समस्य आर्थिक किल्द दूर हो जाए दोस्तों इस वीडियो को आप अधिक सदिक शेयर करें उन लोगों के साथ जिनको आर्थिक समझ से आया ताकि और लोगों को भी भला हो सके दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जैम आता दी